हेलो फ्रेंड्स वेलकम बाक टूमा चनल पूजा जस्वानी आज मैं आपके पास कुछ ऐसे वर्ट्स के साथ आई हूँ जिनके इंग्लिश ट्रांसलेशन्स आपको नहीं पता होंगे तो आगे चलने से पहले अगर आपने मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सबसे पहला Oblivious भुलकड़ को इंग्लिश में Oblivious कहते हैं उसको sentence में हम इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं तो मितनी भुलकड़ क्यों हो? Why are you so oblivious? Next Cruel निर्द़ई को हम इंग्लिश में Cruel कहते हैं जैसे वो एक निर्द़ई राजा था He was a cruel king Next Gloom उदास या निराश को इंग्लिश में हम Gloom कहते हैं Gloom इसे sentence में हम इस तरीके से यूज़ करेंगे तुम उदास क्यों हो? Why are you gloom? या फिर आज तुम उदास लग रहे हो Today you are looking gloom Next Sad दुखी दुखी को हम इंग्लिश में Sad कहते हैं Sad इसको sentence में इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं तुम इतने दुखी क्या हो? Why are you so sad? Next Coward दरपोग को हम इंग्लिश में Coward कहते हैं उसका इंग्लिश टांसलेशन हम देखेंगे तुम दरपोग हो You are Coward Next Angry गुसा या नाराज होने को हम इंग्लिश में Angry कहते हैं उसका sentence टांसलेशन देखेंगे Don't make me angry मुझे गुसा मत दिलाओ तुम मुझे गुसा दिला रहे हो You are making me angry इस तरीके से हम angry word का इंग्लिश में यूज़ करेंगे Next बेवकूफ बेवकूफ को हम इंग्लिश में fool कहते हैं Let's frame a sentence तुम इतने बेवकूफ क्यों हो Why are you so fool Next Misser कजूज को हम इंग्लिश में Misser कहते हैं Misser इसका sentence बनेगा वह बड़ा कजूज है He is a big misser Next पियक कड़ को हम इंग्लिश में Biblius कहेंगे Biblius इसको sentence में हम इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं He is a big biblius वह बड़ा पियक कड़ है Next Ruthless बेरहम इसका हम sentence इस तरीके से बना सकते हैं तुम बड़े बेरहम इंसान हो You are a ruthless man और भी हम बना सकते हैं sentence तुम इतने बेरहम क्यों हो Why are you so ruthless Thank you for watching Stay tuned, stay connected Hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा कैसा लगा आपने प्यारी प्यारी कमेंट्स के साथ ज़रूर बताईएगा झाल